tata Tigor, इस गाड़ी का जो है FaceLift वेरिएंट इंडिया में लॉन्च होने वाला है। अगर आप लोग tata की tigor परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो भाई ये वीडियो आप लोग एक बार ज़रूर पूरी देखना, आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी भाई, क्योंकि tata कंपनी जो है tata की tigor में काफ़ी भयानक अपडेट्स करने वाली है। तो भाई लाइक ज़रूर कर देना भाई इस वीडियो को भाई, ताकि अच्छे से वीडियो पर व्यूज़ आ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार भाई जो tata की tigor है, इस गाड़ी का जो इंजन है कंपनी वो रीट्यून करेगी और गाड़ी का जो इंजन है वो आपको 1.2 लीटर का ही देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको थ्री सिलेंडर पेट्रोल और सीएनजी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। भाई सीएनजी पे जो है पावर आपको थोड़ी सी कम मिलेगी, स्पीड भी कम मिलेगी। पेट्रोल पे जो है ये गाड़ी अब आपको लगभग देगी 96 एचपी के आसपास तक का मैक्स पावर। बाकी जो है भाई टॉर्क आपको 120 एनएम के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। tigor में जो है भाई आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जिससे कि tigor आपको 20 का माइलेज दे देगी और स्पीड आपको 170 के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है हाईवे में भाई ये गाड़ी आपको 23 से 24 का माइलेज ईजिली प्रोवाइड करा देगी और ये गाड़ी अब और भी ज़्यादा स्मूथ एंड रिफाइन आपको फील होने वाली है। अगर भाई बात करें tigor के डायमेंशन, तो भाई ये गाड़ी आपको मिल जाएगी तीन हज़ार नौ सौ तिरानबे एम एम लंबी और इसकी भाई जो चौड़ाई होगी वो आपको मिल जाएगी सोलह सौ सतहत्तर एम एम की। हाइट आपको मिल जाएगी सोलह सौ पंद्रह सौ पैंतीस एम एम के आसपास तक का। व्हील बेस आपको मिलेगा चौबीस सौ पचास एम एम का भाई। वजन जो है वो आपको ग्यारह सौ के जी के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। और इसके भाई जो डायमेंशंस हैं और वेट है भाई, इनमें आपको फ़र्क देखने को मिल सकता है भाई, सब कुछ एक्यूरेट नहीं हो सकता क्योंकि भाई ये एक एक्सपेक्टेशन होती है। tigor में जो है भाई आपको मिल जाएगी सीटिंग कैपेसिटी पाँच लोग की, डोर्स आपको जो है पाँच मिल जाएंगे और भाई जो होगा बूट स्पेस वो आपको 419 लीटर का देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक जो है भाई वो आपको 35 की जगह 40 लीटर देखने को मिल सकता है। बाकी जो है tigor में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में drum, A B S, E B D, hill assist, traction control, cruise control वगैरह देखने को मिल जाएगा। tigor में जो है भाई आपको टायर मिल जाएगा एक सौ पचहत्तर साठ आर पंद्रह का और भाई ये टायर्स ट्यूबलेस होंगे। और इसका भाई जो स्पेयर व्हील होगा वो आपको छोटा मिलेगा, जो कि रहेगा एक सौ पचहत्तर पैंसठ आर चौदह का। और ये भाई व्हील स्टील व्हील रहेगा। बाकी जो भाई रेगुलर व्हील्स हैं वो आपको डुअल टोन में डायमंड कट अलॉय व्हील देखने को मिल जाएंगे। और भाई tigor का जो होगा इंटीरियर वो भाई कंपनी बिल्कुल ही चेंज कर देगी। गाड़ी में आपको नया मिल जाएगा इंटीरियर भाई, नया आपको डैशबोर्ड मिलेगा और भाई जो एम आई डी है वो आपको न्यू मिलेगी, जो कि और भी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। और भाई गाड़ी का जो होगा क्लस्टर वो भी आपको अपडेटेड देखने को मिलेगा। और भाई जो गाड़ी की स्टीयरिंग है वहाँ पे आपको मिल जाएंगे कंट्रोल्स।
एमआईडी के। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा बोतल होल्डर, ग्लव बॉक्स, साथ ही भाई इसमें आपको हैंड रेस्ट मिल जाएगा। और ये गाड़ी जो है भाई पावर विंडो के साथ लॉन्च की जाएगी। पीछे भाई आपको एसी के वेंट मिल जाएंगे और भाई इसमें आपको मिल जाएगा rear defogger, rear washer, wiper, air conditioner भाई। साथ ही इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा कीलेस एंट्री, जो कि भाई काफ़ी अच्छी बात है। और भाई tigor में आपको सनरूफ वगैरह भी देखने को मिल जाएगी। साथ ही भाई कंपनी जो है इसकी जो ओ आर बी है भाई वहाँ पे आपको दे देगी इंटीग्रेटेड डी आर एल। और भाई जो हेडलाइट है वो आपको फुली एल ई डी की देखने को मिल जाएगी, जिस पे भाई आपको नए शेप का एल ई डी का मिल जाएगा डी आर एल। और भाई गाड़ी का जो फ्रंट फेस होगा, जो भाई बम्पर होगा, वो आपको न्यू ग्रिल के साथ देखने को मिलेगा, जिस पे कि आपको tata car थ्री डी में लोगो मिल जाएगा भाई। जो भाई गाड़ी का बैक प्रोफाइल है भाई वहाँ पे आपको न्यू टेल लाइट मिलेगी, tigor की ब्रांडिंग मिल जाएगी, साथ ही भाई कुछ आपको डार्क एडिशन भी देखने को मिल जाएंगे। और भाई जो tigor है ये आपको अभी मिल जाती है छः लाख तीस हज़ार रुपये से लेके नौ लाख पचपन हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस पे। तो भाई जो प्राइस है वो चालीस से पचास हज़ार रुपये ईजिली बढ़ जाएगा। और भाई चांस है कि जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको बड़ी मिल जाए या चौड़ी मिल जाए। तो भाई चाहो तो वेट कर सकते हो। tigor जो है लॉन्च हो जाएगी आने वाले एक से दो महीने के बीच में अपने FaceLift अवतार के साथ। तो भाई चाहो तो वेट कर लेना। और भाई यही अपडेट्स किए जाएंगे इलेक्ट्रिक वाले वेरिएंट में भी, तो वेट बनता है। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।